नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको जानकारी बताने वाला हूँ। देखिए, जो भी किसान भाई लोग हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी ये खबर लेके आए हैं। देखो, किसान भाइयों की जो फसल है काफ़ी नुकसान हुआ है, बारिश नहीं हुई उसके कारण तो किसानों को को सरकार के द्वारा कुछ पैसे वो दिए जाएंगे। तो कुछ अपडेट निकल के आई, उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को पूरा देखिए, पूरी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ क्या अपडेट निकल के आई किसानों के लिए। कुछ खबरी है, जो सभी किसान हैं उनकी जो फसल में मुआवजा राशि वो सरकार के द्वारा प्रदान की जाएगी। कुछ जानकारी निकल के आई है, केंद्र सरकार के द्वारा सभी जो किसान हैं उनके बैंक खातों के अंदर पैसे वो ट्रांसफर किए जाएंगे। और जिस भी किसान ने फसल बीमा योजना के लिए आवेदन किया था उनकी जो पैसे बैंक अकाउंट के अंदर है वो डाले जाएंगे। अब कितनी राशि दी जाएगी, कितने पैसे आएंगे, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखना, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। केंद्र सरकार के द्वारा पचास हजार रुपये से लेके आपको एक लाख रुपए का बीमा वो दिया जाएगा। अब ये एक लाख रुपए और पचास पचास हजार से लेके एक लाख रुपए का जो बीमा आपको कैसे मिलेगा, क्या करना होगा, पूरी जानकारी और पूरी अपडेट आपको मिलती है स्क्रीन के ऊपर। वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया। अब चलते हैं हमारे स्क्रीन के ऊपर, आपको पूरी जानकारी बताता हूँ। तो दोस्तों आ चुके हैं बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर। देखो, बात करने वाले हैं आज किसानों के लिए जो सरकार के द्वारा कुछ अपडेट निकल के आई है। जो भी किसान भाई लोग हैं उनकी जो फसल का जो नुकसान हुआ उनको मुआवजा राशि वो प्रदान की जाएगी। तो उनकी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब देखो, भारत की जो लगभग आबादी है वो कृषि पर निर्भर है, यानी जो भी किसान है अपनी कृषि भूमि उसके ऊपर निर्भर है, यानी लोग कृषि पर निर्भर होने के कारण अपना जीवन यापन इसी से करते हैं। कई बार पैदावार अच्छी नहीं होती जिसके कारण किसान निराश हो जाते हैं, लेकिन अब उनको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर उनकी फसल में कोई भी दिक्कत है तो ये खराबी हुई है तो सरकार के द्वारा उनका बेकायदा पूरा मुआवजा वो दिया जाएगा। अब आपको मुआवजा किस प्रकार से प्रदान किया जाएगा तो वीडियो कंप्लीट ही देखना, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको आगे मिलने वाली है। अब देखो, किसानों की जो फसल मुआवजा राशि है वो किस प्रकार से दी जाएगी। किसानों को उनकी जो खराब फसल पर सरकार के द्वारा राहत प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में लागू की गई है। इस योजना के अंतर्गत किसानों को इंश्योरेंस जो कंपनी उनके द्वारा बीमा करवाया जाता है और जिन क्षेत्रों में फसल खराब हो, होती है वहाँ पर पैसे दिए जाते हैं। इस बार सरकार के द्वारा हज़ार से लेके एक लाख रुपए तक का बीमा वो दिया जाएगा, यानी इसमें मुआवजा दिया जाएगा सभी किसानों को। इसके तहत लिस्ट भी जारी कर दी जाएगी और जिन किसानों ने आवेदन किया था वह अपनी लिस्ट में नाम है वो चेक कर सकते हैं। अब देखो, उसकी मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप चेक कर लेना, आगे वीडियो को देखना मैं आपको कैसे हमें चेक करना है अपनी लिस्ट के अंदर आपका नाम। देखो यहाँ पे देखते हैं किस प्रकार से और इन्फॉर्मेशन है। इस बार जो मानसून में जो बारिश हुई है वो कम हुई है, कहीं बारिश हुई है और कहीं बारिश नहीं हुई, उसी के कारण कम बारिश के कारण सूखे की स्थिति हो चुकी है और जो किसान भाई लोग हैं उनकी जो फसल है वो नुकसान हो चुका है। कहीं बारिश ज़्यादा हुई है और कहीं बाढ़ की हालत भी बन गए हैं, जिसमें हज़ारों किसान की जो फसल है बाढ़ से बर्बाद हो गई। ऐसे राज्य सरकार की ओर से किसानों को राहत प्रदान की जाएगी। इसके तहत जिन किसानों की फसल बर्बाद हो गई उन्हें पंद्रह हज़ार रुपये प्रति एकड़ की मुआवजा राशि दी जाएगी। साथ ही जो किसान है उनको धान की जो पौधे वो उपलब्ध करवाए जाएंगे ताकि वो दोबारा अपनी खेती वो कर सकेंगे। तो इस प्रकार से सभी किसानों को जो फसल हुई बर्बाद हुई है उनकी जो पैसे वो दिए जाएंगे। देखो, सरकार की ओर से किसानों को राहत पहुंचाने के काम शुरू हो गया है। आने वाले विधानसभा चुनाव से पहले सरकार किसानों को खुश करना चाहती है। जो भी किसान भाई लोग हैं उनको काफ़ी अच्छी ये खबर निकल के आई है। आपको फसल का मुआवजा प्रदान करेगी जो सरकार है। ऐसे में किसानों के लिए एक बहुत ही राहत भरी खबर सामने आई है। सरकार की बारिश से सरकार ने बारिश से खराब हुई फसल नुकसान में भरपाई के लिए छियासी करोड़ रुपए की राशि बतौर मुआवजा वितरित करने के लिए जारी कर दी है। सरकार ने इस कदम इस कदम से प्रदेश के लाखों किसानों को लाभ होगा। बता दें कि हर साल की तरह इस बार भी जो बारिश कम हुई है उसकी कई जगहों पर किसानों की फसल को नुकसान हुआ है, कहीं पर किसानों की फसल पूरी तरह से खराब हो चुकी है। सरकार जल्दी किसानों के खातों में पैसे ट्रांसफ़र करने जा रही है। इसमें पहले जुलाई के महीने में सरकार ने किसानों के खातों में मुआवजा राशि वो प्रदान की थी, जिसमें 103 करोड़ रुपए की मुआवजा राशि वो प्रदान की गई थी। अब सरकार के द्वारा जिस भी किसान भी जिस भी किसान की जो फसल खराब हुई है उनको मुआवजा वो प्रदान करेगी। तो इस पर इंफॉर्मेशन निकल के आई है सरकार के द्वारा। अब आपको देखो जो भी अपडेट आएगी आपको 5G Duniya study news channel पे मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और, और साथ में बेल आइकन उसे भी ऑन कर लें ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन आती है उनके द्वारा जो पैसे कब दिए जाएंगे, कब आपको आवेदन करना है, कब चेक करना है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पे मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, जैसे मैं वीडियो बनाऊँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके।